Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं गोल्डी और Goldie's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली chocolate lava cake की recipe. Basically chocolate lava cake बनाने के लिए आपको काफ़ी INGREDIENTS की ज़रूरत पड़ती है, बट मैं सिर्फ तीन INGREDIENTS से आपको बताऊंगी कि कैसे आप chocolate lava cake बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है bourbon biscuit, लगभग दो Packet हमने यहाँ पे biscuit लिया है और हम इसका क्रीम बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे, हम इसे क्रीम के साथ ही यूज़ करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे कोई भी biscuit ले सकते हैं, चाहे वो पार्ले जी हो चाहे वो मारी हो, जो biscuit आपको पसंद है आप वो ले सकते हैं। बस आपको उसमें थोड़ा सा कोको पाउडर ऐड करना होगा। अगर आप चॉकलेट biscuit लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से इस chocolate lava cake को बना सकते हैं। और साथ ही में आप देख सकते हैं कि मैंने ले लिया है एक Cup दूध। दूध की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और साथ ही में आप देख सकते हैं मैंने लिया है यहाँ पे एक dairy milk. तो चलिए जल्दी से मैं आपको बताती हूँ कि आप इंस्टेंट chocolate lava cake कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इस biscuit को तोड़ करके मिक्सर जार में डालती जाऊँगी और इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड करूँगी। अगर आपके पास बड़े साइज़ का मिक्सर जार है तो आप इसमें biscuit को फटाफट तोड़ के डाल लीजिए और सारे INGREDIENTS को आप एक ही साथ ग्राइंड भी कर सकते हैं। लेकिन मैं इसे थोड़ा सा और ईजी वे में बता रही हूँ आपको। तो ईजी वे में क्या होता है ना कि कोई गड़बड़ ना हो, तो वो प्रोसेस मैं आपको बता रही हूँ। तो पहले मैं biscuit को तोड़ करके मिक्सर जार में डाल लेती हूँ और अब मैं इसे ग्राइंड करूंगी। तो हम इसे दो बैच में ग्राइंड करेंगे क्योंकि मेरा मिक्सर जार छोटा है, तो दो बैच में हम इसे ग्राइंड करके तैयार करेंगे। और ये लीजिए मैंने यहाँ पे biscuit को एकदम अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं एकदम पाउडर फॉर्म में ये चेंज हो गया है। तो इसी प्रकार से मैं दूसरे वाले बैच को भी ग्राइंड करके इस बोल में ऐड कर दूंगी। और ये लीजिए biscuit के पीसेस को हमने अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया है। कोई भी biscuit के पीसेस बड़े ना हो तो वो सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं कि biscuit के बड़े-बड़े पीसेस बिल्कुल भी नहीं हैं। तो आइए मैं इसका बैटर बनाती हूँ। तो मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करूँगी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसका एकदम स्मूथ बैटर बना करके तैयार करूँगी। और हमें यहाँ पे थोड़ा सा गाढ़ा बैटर बनाना है। और ये लीजिए बैटर हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। हमें इस बैटर को मिक्स करते हुए हल्के हाथों से मिक्स करना है क्योंकि अगर आप इसे बहुत ज़्यादा तेज़ हाथों से मिक्स करेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं फूलेगा। और ये देखिए बैटर हमारा रेडी हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ एक ऑप्शनल इंग्रेडिएंट। तो मैं इसमें ऐड करूँगी इनो। इनो ऑप्शनल है गाइस, अगर आप बिना इनो के भी बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा बनेगा, बट मैं इसमें इनो ऐड कर देती हूँ। इनो डालने के बाद मैं इसके ऊपर ऐड करूंगी थोड़ा सा milk ताकि ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। और ये देखिए जैसे मैंने इसमें milk ऐड किया ये फूलना शुरू हो गया है। तो मैं इसे हल्के हाथों से फिर से मिक्स करूंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बैटर हमारा रेडी हो गया है। और अब मैं जल्दी से आपको बताती हूँ chocolate lava cake कैसे बनाना है। मैं इस chocolate lava cake को बनाने वाली हूँ इडली स्टैंड में और बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसे इसमें बना सकते हैं। बच्चे हुए या बड़े सभी लोग इसमें बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इस स्टैंड को अच्छे से ग्रीस कर लेती हूँ।
स्टैंड को अच्छे से ग्रीस करने के बाद अब मैं इसे अच्छे से भरूंगी, लेकिन याद रखिएगा हमें इसे पूरा नहीं भरना है, आधा आधा ही भरना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इडली स्टैंड को मैंने आधा आधा भर दिया है। तो अब मैं इसके ऊपर dairy milk के चॉकलेट का एक पीस इस तरीके से सेंटर में रखूँगी और हल्का सा हाथों से प्रेस करूँगी। ये देखिए, अगर आपके पास डार्क चॉकलेट है ना तो और भी अच्छी बात है गाइस, डार्क चॉकलेट से बहुत ही अच्छा बनता है। चॉकलेट के पीसेस को सेंटर में रखने के बाद मैं इसे ऊपर से भी कवर कर दूंगी। तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बैटर और ऐड करूंगी। ये देखिए कुछ इस प्रकार से। इसी प्रकार से मैं इन्हें अच्छे तरीके से फिल कर लूँगी। और ये लीजिए choco lava cake almost ready है। अब आ रही है इसे स्टीम करने की। तो आप चाहें तो इसे बेक कर सकते हैं या फिर आप इसे स्टीम कर सकते हैं, बट मैं इसे स्टीम करने वाली हूँ क्योंकि मैं इंस्टेंट बना रही हूँ। तो 10 मिनट में ये बन करके तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे स्टीमर को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं पानी बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो मैं इसमें स्टैंड को डाल दूँगी। स्टैंड को इडली स्टीमर में डालने के बाद मैं इसे 10 मिनट के लिए ढक करके स्टीम कर लूँगी। उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं, तो आइए मैं इसे चेक करती हूँ। और ये देखिए गाइस, वाओ, बहुत ही अच्छी तरीके से जो हमारी chocolate lava cake है वो फूल गई है। बहुत ही अच्छा दिख रहा है गाइस और कितने अच्छे से ये सॉफ्ट हुआ है। तो चलिए मैं इस स्टैंड को इडली स्टीमर से बाहर निकाल लेती हूँ और इसे ठंडा कर लेती हूँ। उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाऊंगी। So finally chocolate lava cake हल्का सा ठंडा हो गया है। तो अब मैं इसे मोल्ड में से आपको बाहर निकाल के दिखाती हूँ। तो मैं इसे निकालने के लिए स्पून का इस्तेमाल करूँगी। और ये देखिए गाइस, हल्का सा स्पून इस तरीके से लगाते हुए हमें घुमाना है और मैं इसे निकाल लूँगी। और ये देखिए गाइस, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा हमारा इंस्टेंट chocolate lava cake बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए जल्दी से मैं इन सारे chocolate lava cake को मोल्ड में से बाहर निकालती हूँ और गर्मा गर्म मैं इसे सर्व करती हूँ। chocolate lava cake को आप सर्व कर सकते हैं चॉकलेट सिरप के साथ इस तरीके से, या फिर आप इसे इस प्रकार से भी सर्व कर सकते हैं। तो देखा ना गाइस, बहुत ही सिंपल तरीके से आप chocolate lava cake घर पे ही बना सकते हैं, वो भी कम INGREDIENTS से, खाने में बहुत ही मज़ेदार। तो आइए मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। और ये देखिए गाइस, वाओ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा हमारा chocolate lava cake बना है, बहुत ही यमी लग रहा है गाइस। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को SUBSCRIBE करिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए मैं इसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रहिए Goldie's Kitchen. Bye bye.